नमस्कार दोस्तों, आज मैंने व्रत में खाने के लिए बनाया है सिंघाड़े के आटे का लड्डू। आप देख सकते हैं हमारा लड्डू बहुत ही बढ़िया बनके तैयार हुआ है और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट भी है। तो इसे आप बना के रख लीजिए और पूरी नवरात्रि इसे आप खाइए, ये ख़राब नहीं होने वाला है। तो ऐसा लड्डू अगर आपको भी बनाना है तो प्लीज़ मेरा पूरा वीडियो इन तक देखिए। मैं रवि कला आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Bindas Swad में स्वागत करती हूँ और चलिए बनाते हैं सिंघाड़े के आटे का लड्डू। इस लड्डू को हमने बनाने के लिए ले लिया है डेढ़ कटोरी सिंघाड़े का आटा और आधी कटोरी हमने ली है देसी घी। तो देसी घी में ये लड्डू बहुत ही ज़बरदस्त बनके तैयार होता है और हमने रख दी है गैस पे कढ़ाई और गैस का फ्लेम हमने रखा है मीडियम लो। तो हमने जो घी लिया था आधी कटोरी, वो सारा हमने इसके अंदर डाल दिया है। साथ में हमने डेढ़ कटोरी सिंघाड़े के आटे को भी डाल दिया है। डालते समय का वीडियो शूट नहीं हो पाया था। तो अब इन्हें हम धीमी आंच पे अच्छे से भून लेंगे। गैस का फ्लेम हमें मीडियम लो ही रखना है और उसी फ्लेम पे हमें इसे भूनना है। तो हम लगातार चलाते हुए इसे अच्छे से भून लेंगे। इसमें हमें चीनी कितनी डालनी है तो आगे मैं आपको बताऊंगी, तो वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करिएगा, इसे आप देखते रहिएगा। तो हम लगातार चलाते हुए भून लेंगे। तो मेजरमेंट के लिए आप कोई भी नाप ले सकते हैं, जिससे आप उसी नाप से सभी चीज़ों को डालिए, आपके लड्डू बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होंगे। तो हमने धीमी आंच पे सिंघाड़े के आटे को अच्छे से भून लिया। आप देख सकते हैं इसका कलर भी बदल गया और पहले से इसने जो है कि घी को छोड़ दिया है, तो बहुत ही अच्छे से भून गया है। तो बिल्कुल इस तरीके से आपको सिंघाड़े के आटे को भून लेना है। तो ये भून गए हैं, तो हम गैस को बंद कर लेते हैं और इसे हमने उतार दिया है, प्लेटफॉर्म पे रख दिया है, हमने चूल्हे से हटा दिया है। तो इस तरीके से थोड़ा चला लेंगे क्योंकि अभी भी हमारी कढ़ाई काफ़ी गर्म है। तो अब इसे हम छोड़ देते हैं ठंडा होने के लिए। तो ये बिल्कुल ठंडा हो गया है और इसने घी को भी आप देख सकते हैं छोड़ दिया है। तो अब हम इसमें मिलाएंगे चीनी। तो चीनी को हमने पीस लिया है, पीसी हुई चीनी को ही हम मिलाएंगे। इसकी जगह पे बूरा भी मिला सकते हैं। तो ये जिस कटोरी से हमने सिंघाड़े का आटा और घी लिया था उसी कटोरी से हम डालेंगे इसमें एक कटोरी चीनी। तो ये हमारी पिसी हुई चीनी है, तो इसे अच्छे से हम जो है मिला लेंगे। तो मैं इसे हाथों से ही मिला रही हूँ। इस तरीके से मिलाएंगे तो अच्छे से जो है चीनी सिंघाड़े के आटे में मिक्स हो जाएगा। तो ये हमने अच्छे से सभी को मिला लिया है। तो चलिए लड्डू बनाना शुरू करते हैं। तो हमने एक प्लेट रख ली, उसी में बना के हम इसे रखेंगे। तो इस तरीके से हम अपने लड्डुओं को बना लेंगे। तो जितना बड़ा साइज चाहिए आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा लड्डू को बना सकते हैं। तो इसी तरीके से हम सभी लड्डुओं को तैयार कर लेते हैं। तो ये हमारे सभी लड्डू बनके तैयार हो गए हैं। तो जब भी आप लड्डू को स्टोर करिएगा तो ये सुनिश्चित कर लीजिएगा कि आपके लड्डू बिल्कुल ठंडे हो चुके हैं, तभी इन्हें आप एयर टाइट कंटेनर में बंद करके रख सकते हैं।
तो मुझे उम्मीद है दोस्तों कि ये लड्डू बनाने का तरीका आपको बेहद पसंद आया होगा। और पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अभी भी आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाइए ताकि इसी तरह से अच्छे अच्छे वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुँचे। और ये पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।